हलो एब्रीवन आज मैं एक इंस्टेंट रेफ्रेशर कूल ड्रिंग बनाने वाली हूँ जो की कच्चे आम और पुदीने से बनाई जाती है यहार ड्रिंग समर सीजन में बॉडी को कूल फ्रेश रखने में बहुत हेल्प करती है मैंने यहां पर दो कच्चे आम लिये हैं मीडियम साइज के शक्कर फ्रेश पुदीना अगर पुदीना फ्रेश ना हो तो सूखा भी ले सकते हैं काला नमक पाउडर काली मेर्च पाउडर सफेद नमक और भुना जीरा पाउडर अब ड्रिंक बनाने के लिए सबसे पहले कच्चे आम को अच्छे से धोकर छील कर काट लिया है बारिक बारिक पीस कर लिया है अब इसको मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे इसमें करीब चार चम्मच शक्कर फ्रेश पोदीना लीब्स दो चम्मच सफेद नमक आधा चम्मच काला नमक आधा चम्मच और काली मूच पाउडर वन पोड चम्मच डाल देंगे इसमें भुना जीरा आधा चम्मच डाल देंगे भुना जीरे का टेस्ट इस ड्रिंक में बहुत अच्छा आता है इसमें मैंने करीब आधा लीटर पानी डाला है अब इसको अच्छे से ग्राइंड करते हैं करीब एक मिनट तक ग्राइंड करते रहेंगे देखिए एक मिनट ग्राइंड करने के बाद यह ऐसा है अब इसको चलनी की हैल्प से जान लेंगे पूरी तरीके से चान लेने के बाद यह कुछ इस तरह से दिखाई देगा अब हम इसके प्रेजेंटेशन की तयारी करते हैं हमने यहाँ पर ग्लास लिया है ग्लास को हम उल्टा करके पिसी हुई शक्कर के उपर ऐसे उसके किनारे प्रैस करदेंगे जिससे हमारे किनारे पर एक शक्कर का रिंग बन जाएगा यह देखे इस तरह से अब इन ग्लासेज में आइस क्यूब्स आपको जितना चिल्ट डिंग पीना है उस हिसाब से आप आइस क्यूब्स का यूज़ कर सकते हैं और हमारा तैयार किया हुआ ड्रिंक टाल देंगे दो मीडियम साइज के कच्चे आम की हेल्प से हम चार ग्लास ड्रिंक टाल देंगे ड्रिंक बना सकते हैं यह देखिए अब इसको ऊपर से पुदीना लीव्स से डेकुरेट कर देंगे और यह हमारा पुदीने और कच्चे आम से बना कूल प्रेस ड्रिंक तैयार है प्रिंक बना कुछे आम से बना कुछे आम कुछे आम से बना कुछे आम से पुदीना लीव्स से ड्रिंक टाल देंगे